कंपनी के अधीन गवर्नर एवं गवर्नर जनरल, बंगाल के गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव। सत्रह सौ सत्तावन से 1760 ईस्वी और पुनः 1765 से सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी। रॉबर्ट क्लाइव ने बंगाल में द्वैत शासन, डुअल गवर्नमेंट की स्थापना की। इस व्यवस्था के अनुसार भू राजस्व की वसूली करने, सैनिक संरक्षण एवं विदेशी मामलों को कंपनी ने अपने अधीन रखा, जबकि प्रशासनिक व्यवस्था का भार नवाब के जिम्मे छोड़ दिया गया। रॉबर्ट क्लाइव अपने पहले कार्यकाल में सत्रह सौ सत्तावन से 1760 ईस्वी तक बंगाल का गवर्नर रहा। उसका बतौर गवर्नर दूसरा कार्यकाल 1765 से सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी तक था। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव ने इलाहाबाद की द्वितीय संधि के द्वारा मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को कंपनी के संरक्षण में ले लिया। रॉबर्ट क्लाइव ने समस्त बंगाल क्षेत्र के लिए दो उप दीवान नियुक्त किया, जिसमें बंगाल के लिए मोहम्मद रजा खां और बिहार के क्षेत्र के लिए राजा शिताब राय की नियुक्ति की। पृष्ठ नब्बे। 1760 में रॉबर्ट क्लाइव के इंग्लैंड चले जाने पर होलवेल को बंगाल का कार्यकारी गवर्नर नियुक्त किया गया। होलवेल के बाद वंसीटार्ट को कार्यकारी गवर्नर बनाया गया। सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी तक रॉबर्ट क्लाइव के बंगाल का गवर्नर रहने के बाद बंगाल के अन्य गवर्नर रहे वेरेल्स्ट सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी, कार्टियर सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी, वॉरेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी। सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में गवर्नर वॉरेन हेस्टिंग्स ने रॉबर्ट क्लाइव द्वारा शुरू किए गए द्वैध शासन व्यवस्था को समाप्त कर दिया। कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल। कंपनी के रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के अनुसार अब बंगाल का गवर्नर भारत में अंग्रेज़ी राज्य क्षेत्रों का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। कंपनी ने गवर्नर जनरल का कार्यकाल पाँच वर्षों के लिए निर्धारित कर दिया। मद्रास एवं बंबई के गवर्नर को गवर्नर जनरल के अधीन घोषित कर दिया गया। बंगाल में पदस्थापित गवर्नर वॉरेन हेस्टिंग्स कंपनी के रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार कंपनी का प्रथम गवर्नर जनरल बन गया। वॉरेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पिचासी ईस्वी। 1750 ईस्वी में कंपनी के एक क्लर्क के रूप में कलकत्ता में अपनी सेवाएँ देने आया वॉरेन हेस्टिंग्स अपनी मेहनत, लगन और कार्यकुशलता के दम पर पहले कासिम बाज़ार का अध्यक्ष बना, फिर बंगाल का गवर्नर और अंततोगत्वा कंपनी का गवर्नर जनरल बन गया। कंपनी के रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में गवर्नर जनरल बने वॉरेन हेस्टिंग्स ने राजकीय कोषागार स्टेट ट्रेजरी को मुर्शिदाबाद से स्थानांतरित कर कलकत्ता में स्थापित किया।
वॉरेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में प्रत्येक ज़िले में एक फौजदारी तथा दीवानी अदालतों की स्थापना की थी। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हेस्टिंग्स ने कलकत्ता में मुस्लिम शिक्षा के विकास को लक्ष्य कर प्रथम मदरसा की स्थापना की। वॉरेन हेस्टिंग्स ने मुगल सम्राट को दी जाने वाली 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन को फिजूल खर्ची मानते हुए समाप्त करवा दिया। हेस्टिंग्स ने गीता के अंग्रेज़ी अनुवादक विलियम विल्किंस को राजाश्रय प्रदान कर हर प्रकार से मदद की। वॉरेन हेस्टिंग्स के ही समय में सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की थी। इसी के समय में सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में संस्कृत में कोड ऑफ़ लॉज तथा सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में विलियम जोन्स एवं कोलब्रुक की डाइजेस्ट ऑफ़ हिंदू लॉ जैसी महत्वपूर्ण कानून के विषय की पुस्तकें प्रकाशित हुईं। 1780 ईस्वी में भारत का प्रथम समाचार पत्र द बंगाल गैजेट का प्रकाशन जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने हेस्टिंग्स के समय में ही किया था। वॉरेन हेस्टिंग्स के ही शासनकाल में बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू की स्थापना हुई थी। इसी के समय सत्रह ईस्वी में जोनाथन डंकन ने बनारस में एक संस्कृत विद्यालय की स्थापना की। वॉरेन हेस्टिंग्स के गवर्नर जनरल बनते ही सत्रह ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कलकत्ता में एक उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। उस उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र कलकत्ता तक ही सीमित था। बाहर का मुकदमा तभी सुना जा सकता था जब दोनों पक्षों की सहमति हो। एक बंगाली ब्राह्मण नंद कुमार ने 1775 ईस्वी में हेस्टिंग्स पर मीर जाफ़र की विधवा मुन्नी बेगम से साढ़े तीन लाख रुपए घूस लेने का आरोप लगाया था। नंद कुमार का आरोप अदालत में सिद्ध न होने पर हेस्टिंग्स ने उस पर झूठा आरोप लगाने के जुर्म में फांसी की सजा दिलवा दी थी। वॉरेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में ही प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से सत्रह ईस्वी और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से सत्रह ईस्वी लड़े गए। उसके द्वारा बनारस के राजा चैत सिंह के स्थान पर उसके भतीजे को बनारस का नवाब बनाना और उसके समय में अवध के खजाने की लूट की घटनाओं ने उसके दामन में बदनामी के दाग लगा दिए। वॉरेन हेस्टिंग्स ने पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह ईस्वी के विरोध में अपना इस्तीफा दे दिया। वॉरेन हेस्टिंग्स फरवरी सत्रह ईस्वी में इंग्लैंड पहुँचा। इंग्लैंड में बर्क के द्वारा वॉरेन हेस्टिंग्स पर महाभियोग चलाया गया। सत्रह ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग्स अपने ऊपर लगे आरोपों से मुक्त हो गया। सर जॉन मैकफरसन, सत्रह से सत्रह ईस्वी। गवर्नर जनरल के रूप में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा किए गए प्रमुख कार्य इस प्रकार हैं। कलेक्टर के जिम्मे ज़िले के समस्त अधिकार सौंप दिया।
इन्हें भारत में विशिष्ट प्रशासनिक सुधारों के लिए जाना जाता है। भारत में शांति स्थापित करने और शासन में सुधार लाने के लिए ही इनकी नियुक्ति की गई थी और ये कंपनी की उम्मीदों पर खरे उतरे। भारतीय न्यायाधीशों से युक्त जिला फौजदारी अदालतों को इन्होंने समाप्त कर दिया और उसके स्थान पर चार भ्रमण करने वाली अदालतें, तीन बंगाल के लिए और एक बिहार के लिए नियुक्त किया। सत्रह सौ सतासी ईस्वी में ज़िले के प्रभारी कलेक्टर को दीवानी अदालत का दीवानी न्यायाधीश नियुक्त किया। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में इन्होंने प्रसिद्ध कॉर्नवालिस कोड का निर्माण किया। ये कोड शक्तियों के पृथक्कीकरण सिद्धांत सेपरेशन ऑफ़ पावर पर आधारित था। इन्होंने कानून की विशिष्टता का नियम भारत में लागू किया। कंपनी के कर्मचारियों द्वारा व्यक्तिगत रूप से व्यापार करने पर इन्होंने पूर्ण रूप से रोक लगा दी। इन्होंने वकालत पेशा को नियमित बना दिया। इन्हें भारत में नागरिक सेवा का जनक, फादर ऑफ़ सिविल सर्विसेज़ माना जाता है। पृष्ठ इक्यानबे। कॉर्नवालिस को पुलिस व्यवस्था का जनक, फादर ऑफ़ पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन भी माना जाता है। कॉर्नवालिस ने पुलिस व्यवस्था में सुधार लाने के लिए पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों के वेतन में तर्कसंगत वृद्धि की थी। कॉर्नवालिस ने ग्रामीण क्षेत्रों में जमींदारों को प्राप्त पुलिस अधिकार से वंचित कर दिया। इन्होंने जिलों में पुलिस थाना की स्थापना करवाई और प्रत्येक ज़िले में एक दरोगा की नियुक्ति कर उसे उस ज़िले का प्रभारी बनवाया। अंग्रेज़ मजिस्ट्रेटों को ज़िले के पुलिस का भार दे दिया और प्रशासनिक सुविधाओं हेतु जिलों को 400 वर्ग मील में विभाजित कर दिया। भारतीयों के लिए सेना में सूबेदार, जमादार तथा प्रशासनिक सेवा में मुंसिफ, सदर, अमीन या डिप्टी कलेक्टर से उच्च पद पर नहीं सौंपा जाता था। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में कॉर्नवालिस ने जॉन शोर की सहायता से स्थायी बंदोबस्त, परमानेंट सेटलमेंट की योजना लागू की। स्थायी बंदोबस्त की योजना को बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस और मद्रास के उत्तरी जिलों में लागू किया गया। इसमें जमींदारों को अपने क्षेत्रों में भू राजस्व, लैंड रेवेन्यू की दर तय करने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया था। स्थायी बंदोबस्त योजना के तहत वैसे जमींदारों को भू राजस्व का लगभग 90 प्रतिशत यानी दस बटा ग्यारह भाग कंपनी को देना था और लगभग 10 प्रतिशत यानी एक बटा ग्यारह भाग अपने पास रखना था। सर जॉन शोर, सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ अठानबे ईस्वी। इन्होंने अहस्तक्षेप यानी हस्तक्षेप न करने की नीति अपनाई। इनके समय की प्रमुख समस्या फ्रांसीसियों द्वारा किया जाने वाला षड्यंत्र था। ब्रिटिश सरकार ने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी का चार्टर एक्ट इन्हीं के कार्यकाल में लागू किया। लॉर्ड वेलेजली सत्रह सौ अठानबे से 1805 ईस्वी। भारत में अंग्रेज़ी साम्राज्य को विस्तारित करने और स्थायित्व, स्टेबिलिटी प्रदान करने के लिए लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि व्यवस्था की शुरुआत की। नोट, लॉर्ड वेलेजली से पूर्व फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने भारत में सहायक संधि का प्रयोग किया था। लॉर्ड वेलेजली के समय में सहायक संधि करने वाले राज्य, हैदराबाद, वर्ष सितंबर सत्रह सौ अठानबे ईस्वी, मैसूर, वर्ष सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी।
तंजौर, वर्ष अक्टूबर 1799 ईस्वी। अवध, वर्ष नवंबर 1801 ईस्वी। पेशवा, वर्ष दिसंबर 1801 ईस्वी। बरार एवं भोसले, वर्ष दिसंबर 1803 ईस्वी। ग्वालियर, कोष्ठक में सिंधिया, वर्ष फरवरी 1804 ईस्वी। नोट, सहायक संधि इन राज्यों के साथ भी हुई थी, जोधपुर, जयपुर, मच्छेड़ी, बूंदी तथा भरतपुर। वेलेजली द्वारा शुरू की गई सहायक संधि के तहत ये प्रावधान था कि संधि करने वाला राज्य कंपनी से सैन्य सुरक्षा तो पाएगा, पर साथ ही उसे उस राज्य को अपनी राजधानी में एक अंग्रेज़ रेजिडेंट को रखना अनिवार्य था। बिना इस अंग्रेज़ी रेजिडेंट की अनुमति के उस राज्य का शासक किसी अन्य यूरोपीय व्यक्ति की सेवाएँ नहीं ले सकता था। नागरिक सेवा में भर्ती किए गए युवकों को प्रशिक्षित करने के उद्देश्य से लॉर्ड वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। लॉर्ड वेलेजली को बंगाल का शेर, लायन ऑफ़ बंगाल के नाम से प्रसिद्धि मिली थी। वेलेजली ने ईस्ट इंडिया कंपनी को एक शक्तिशाली राजनीतिक शक्ति, माइटी पॉलिटिकल पावर का स्वरूप प्रदान किया था। 1801 ईस्वी में मद्रास प्रेसिडेंसी का सृजन इसी के समय में हुआ था। इसी के समय में द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 1805 ईस्वी और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध 1799 ईस्वी हुआ। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान की मृत्यु इसी के समय में 1799 ईस्वी में हुई थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस 1805 ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस दूसरी बार गवर्नर जनरल बना, परंतु शीघ्र ही उसकी मृत्यु हो गई। सर जॉर्ज वॉर्लो 1805 से 1807 ईस्वी। सर जॉर्ज वॉर्लो के कार्यकाल की महत्वपूर्ण घटना थी वेल्लोर में सिपाही विद्रोह 1806 ईस्वी, जिसमें अनेकों अंग्रेज़ सिपाही मारे गए थे। लॉर्ड मिंटो प्रथम 1807 से 1813 ईस्वी। इसके शासनकाल की प्रमुख घटनाएँ नंबर एक, महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेज़ों के बीच हुई अमृतसर की संधि 25 अप्रैल 1809 ईस्वी। नंबर दो, चार्टर एक्ट 1813 का पास होना। लॉर्ड हेस्टिंग्स 1813 से 1823 ईस्वी। लॉर्ड हेस्टिंग्स के कार्यकाल में आंग्ल नेपाल कोष्ठक में गोरखा युद्ध 1814 से 1816 ईस्वी में हुआ। गोरखों की हार हुई। नेपाल के अमर सिंह थापा ने आत्मसमर्पण कर दिया। इस युद्ध का अंत मार्च 1816 ईस्वी में अंग्रेज़ों एवं गोरखों के मध्य हुई संगौली की संधि से हुई। इसने पिंडारियों का दमन कर दिया। नोट, वासिल मोहम्मद, चीतू एवं करीम खां पिंडारियों के प्रमुख नेता थे। इसी के शासनकाल में तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से 1818 ईस्वी में हुआ। मराठा पराजित हुए। मराठा संघ समाप्त हो गया।
इसने मराठों की शक्ति को पूर्णतः नष्ट कर दिया। हेस्टिंग्स ने प्रेस पर लगे हुए प्रतिबंध को समाप्त कर दिया, साथ ही प्रेस के मार्गदर्शन हेतु कुछ नियमों की स्थापना की। 1822 ईस्वी में हेस्टिंग्स ने टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी अधिनियम लागू कर बंगाल में रैयतों के अधिकारों को सुरक्षित कर दिया। जॉन एडम्स 1823 ईस्वी, अस्थायी नियुक्ति। लॉर्ड एमहर्स्ट 1823 से 1828 ईस्वी। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824 से 1826 ईस्वी इसी के कार्यकाल में लड़ा गया। अंग्रेज़ों और बर्मा के बीच 1826 ईस्वी में यांडबू की संधि हुई। बैरकपुर का सैन्य विद्रोह 1824 ईस्वी में हुआ। भरतपुर पर कब्जा 1826 ईस्वी भी इसी के समय में हुआ। पृष्ठ बयानबे। विलियम वाइले 1828 ईस्वी। अस्थायी नियुक्ति। भारत के गवर्नर जनरल 1823 ईस्वी के चार्टर एक्ट के अधीन। लॉर्ड विलियम बेंटिक 1828 से 1835 ईस्वी। लॉर्ड विलियम बेंटिक को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनने का सौभाग्य हासिल हुआ। 1833 ईस्वी के चार्टर एक्ट के तहत कंपनी ने बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल घोषित कर दिया। इसी नवीन एक्ट के तहत लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना। 1803 ईस्वी में लॉर्ड बेंटिक मद्रास का गवर्नर था। विलियम बेंटिक के ही कार्यकाल में 1806 ईस्वी में माथे पर अपना जातीय चिन्ह लगाने और कानों में बालियाँ पहनने पर अंग्रेज़ी रोक के विरोध में वेलोर के सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था। सती प्रथा के खिलाफ राजा राम मोहन राय के अभियान से सहमत होकर बेंटिक ने अठारह ईस्वी में सती प्रथा को कानूनी समाप्त कर दिया। कानून की धारा सत्रह के अनुसार अब से विधवाओं का सती होना अवैध या गैर कानूनी माना गया। बेंटिक ने शिशु बालिका हत्या को भी गैर कानूनी घोषित किया था। बेंटिक ने भारतीयों को महत्वपूर्ण राजकीय व उत्तरदायी पदों पर नियुक्ति का मार्ग प्रशस्त किया। इसने सलीमन की मदद से 1830 ईस्वी में ठगी प्रथा को समाप्त किया। 1835 ईस्वी में कलकत्ता में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना बेंटिक की भारत को महत्वपूर्ण then है। बेंटिक ने हस्तक्षेप की नीति का अनुगमन करते हुए 1831 ईस्वी में मैसूर को और 1834 ईस्वी में कुर्ग और मध्य कचेर को हड़प कर अंग्रेज़ी साम्राज्य का अंग बना लिया। बेंटिक ने 1833 ईस्वी में धारा सतासी के अंतर्गत कानून बनाकर जाति या रंग के स्थान पर योग्यता को सेवा का आधार बना दिया। इससे उच्च पदों पर भारतीयों को अपनी सेवाएँ देने का सुअवसर मिला। बेंटिक ने 7 मार्च 1835 ईस्वी को मैकाले की अनुशंसा पर भारत में शिक्षा का माध्यम अंग्रेज़ी को बना दिया। कानून का वर्गीकरण भी मैकाले की अनुशंसा पर इसी के समय में हुआ।
मराठा, पेशवा और बादशाह अकबर भी सती प्रथा के खिलाफ थे। उन्होंने भी इस प्रथा पर रोक लगाने के लिए प्रयास किए थे। भारत में सामाजिक सुधारों के लिए लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा किए गए कार्य ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण हैं, जिनमें स्वाभाविक महत्वपूर्ण है उसके द्वारा किया गया सती प्रथा का अंत। चार्ल्स मेटकॉफ 1835 से 1836 ईस्वी। अपने एक वर्ष के संक्षिप्त कार्यकाल में प्रेस पर से नियंत्रण हटाकर चार्ल्स मेटकॉफ भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता बन गया। लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से 1842 ईस्वी, इसके कार्यकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना थी। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध अठारह से 1842 ईस्वी, जिसमें अंग्रेज़ों को भारी क्षति का सामना करना पड़ा था। इसने अठारह ईस्वी में कलकत्ता से दिल्ली तक ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई थी। ब्रिटिश संसद ने इसी के समय में भारतीय विद्यार्थियों को डॉक्टरी की शिक्षा हेतु विदेश जाने की अनुमति प्रदान की। लॉर्ड एलनबरो 1842 से 1844 ईस्वी। इसके समय में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध की समाप्ति हुई। अगस्त 1843 ईस्वी में सिंध को पूर्ण रूपेण ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया। इसी के समय में 1843 के एक्ट पाँच के द्वारा दास प्रथा की समाप्ति हो गई। लॉर्ड हॉर्डिंग 1844 से 1848 ईस्वी। इसके काल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना थी प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845 से 1846 ईस्वी, जिसमें अंग्रेज़ों की जीत हुई थी। नरबलि प्रथा पर इसने कानूनी रूप से प्रतिबंध लगाया। लॉर्ड डलहौजी 1848 से 1856 ईस्वी। आधुनिक भारतीय इतिहास के निर्माण में लॉर्ड डलहौजी का शासनकाल अत्यंत स्मरणीय है। भारत में डलहौजी ने अनेक महत्वपूर्ण विकासोन्मुख और सुधारात्मक कार्यों को अंजाम दिया। साथ ही वो सर्वाधिक विवादास्पद और बर्बर गवर्नर जनरल के रूप में भी कुख्यात है। शासन भार संभालते ही डलहौजी को प्रथम महत्वपूर्ण सफलता मिली। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 1848 से अठारह ईस्वी के रूप में, जब अठारह ईस्वी में पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हो गया। पंजाब की जीत के साथ सोने पे सुहागा इसे तब हाथ लगा जब इसने पंजाब से विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा को, जो महाराजा रणजीत सिंह के पास था, भेंट स्वरूप इंग्लैंड में महारानी विक्टोरिया के पास भिजवा दिया। डलहौजी के शासनकाल में द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध लड़ा गया, जिसके परिणाम स्वरूप अठारह ईस्वी में लोअर बर्मा और पीगू को अंग्रेज़ी साम्राज्य में मिला लिया गया। दो अंग्रेज़ डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर डलहौजी ने इसी बहाने सिक्किम पर आक्रमण किया और 1850 ईस्वी में सिक्किम को भी अंग्रेज़ी साम्राज्य का अंग बना लिया। डलहौजी ने व्यपगत सिद्धांत डॉक्ट्रिन ऑफ़ लैप्स की अपनी विवादास्पद नीति के तहत कई राज्यों का अंग्रेज़ी साम्राज्य में विलय कर लिया था। व्यपगत सिद्धांत के तहत डलहौजी ने ये व्यवस्था दी थी कि जिस राजा का कोई सगा वारिस न हो, उसके राज्य को अंग्रेज़ी साम्राज्य में मिला लिया जाएगा, जिसका झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने पुरजोर विरोध कर डलहौजी के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया था।
डलहौजी के व्यपगत सिद्धांत द्वारा हड़पे गए राज्य, सतारा, वर्ष 1848 ईस्वी, जैतपुर, कोष्ठक में बुंदेलखंड, वर्ष अठारह सौ उनचास ईस्वी, संबलपुर, कोष्ठक में उड़ीसा, अठारह सौ उनचास ईस्वी, बाघाट, हिमाचल प्रदेश, कोष्ठक में 1850 ईस्वी, उदयपुर, मध्य प्रदेश, वर्ष अठारह सौ बावन ईस्वी, झांसी, वर्ष अठारह सौ तिरपन ईस्वी, नागपुर, वर्ष अठारह सौ चौवन ईस्वी। अठारह सौ बावन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी ने एक इनाम कमीशन को स्थापित किया था, जिसका उद्देश्य भूमि कर रहित जागीरों का पता करके उन्हें छीन लेना था। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में उसने कुशासन का आरोप लगाकर अवध राज्य को अंग्रेज़ी साम्राज्य में मिला लिया था। तब अवध का नवाब वाजिद अली शाह था। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में ही उसने अंग्रेज़ी सेना का मुख्यालय शिमला में स्थापित किया था। पृष्ठ तिरानवे। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में डलहौजी ने तोपखाने के मुख्यालय को कलकत्ता से मेरठ में स्थानांतरित कर दिया था। डलहौजी ने शिमला को अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था। इसने भी नरबली प्रथा को रोकने का प्रयास किया। इसके समय में भारतीय नागरिक सेवा हेतु प्रथम बार प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत की गई। अठारह सौ तिरपन ईस्वी में डलहौजी ने कलकत्ता एवं आगरा के बीच प्रथम बार बिजली से संचालित तार सेवा की शुरुआत करवाई। अठारह सौ चौवन ईस्वी में इसने एक स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक सेवा विभाग, पब्लिक सर्विस डिपार्टमेंट की स्थापना की। भारत में प्रथम बार डलहौजी ने सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना की। डलहौजी ने अठारह सौ चौवन ईस्वी में नवीन पोस्ट ऑफ़िस एक्ट पारित किया और भारत में प्रथम बार डाक टिकट का प्रचलन शुरू हुआ। डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक माना जाता है। इसी के शासनकाल में भारत में प्रथम बार 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी को बंबई से थाने के बीच लगभग 34 किलोमीटर तक रेल का संचालन हुआ। अठारह सौ चौवन ईस्वी में डलहौजी ने शिक्षा संबंधी सुधारों हेतु वुड डिस्पैच को लागू किया। वुड डिस्पैच के तहत जिलों में एंग्लो वर्नैक्युलर स्कूल, प्रमुख नगरों में सरकारी कॉलेजों और अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में तीनों प्रेसिडेंसियों, कलकत्ता, मद्रास एवं बंबई में एक एक विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। साथ ही प्रत्येक प्रदेश में एक शिक्षा निदेशक, एजुकेशन डायरेक्टर की नियुक्ति हुई। डलहौजी ने प्रत्येक प्रांत में लोक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी की स्थापना की। उसके शासनकाल में 1855 से 1856 में संथाल विद्रोह हुआ था। डलहौजी ने देश के अंदर दो पैसे की दर से पत्र भेजने की व्यवस्था की थी। 8 अप्रैल अठारह सौ चौवन ईस्वी को डलहौजी ने गंगा नहर का निर्माण कराकर उसे सिंचाई के लिए खोल दिया था। उसने ग्रैंड ट्रंक रोड के मरम्मत का कार्य पुनः शुरू करवाया। डलहौजी ने भारत में बंदरगाहों को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए खोल दिया था।
ब्रिटिश सम्राट के अधीन भारत के वायसराय लॉर्ड कैनिंग अठारह से अठारह ईस्वी। लॉर्ड कैनिंग भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल तथा ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय था। कैनिंग के समय में ही अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का ऐतिहासिक सैनिक विद्रोह घटित हुआ था। कैनिंग ने इस विद्रोह के बाद प्रशासनिक सुधारों के तहत कंपनी के हाथों से भारत का शासन छीनकर सीधे ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में ले लिया था। उसने सैन्य सुधारों के तहत अंग्रेज़ी सेना से भारतीय सैनिकों की संख्या को घटाना शुरू किया और उनके हाथों से तोप खाने का अधिकार छीन लिया। इसी के समय में सन अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ। इससे विधवाओं को पुनः वैवाहिक जीवन में प्रवेश करने का अधिकार प्राप्त हुआ। कैनिंग के शासनकाल में अठारह सौ छप्पन में इंडियन हाई कोर्ट एक्ट पारित हुआ। इस एक्ट के द्वारा बंबई, कलकत्ता तथा मद्रास में एक एक उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट की स्थापना संभव हुई। कैनिंग ने मैकाले द्वारा प्रारूपित दंड संहिता को अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में कानून बना दिया तथा अठारह सौ उनसठ ईस्वी में अपराध विधान संहिता लागू की। 1861 ईस्वी में इसने इंडियन काउंसिल एक्ट को पारित किया और पोर्टफोलियो प्रणाली को लागू किया। कैनिंग ने लॉर्ड डलहौजी द्वारा लागू किए गए व्यपगत सिद्धांत डॉक्ट्रिन ऑफ़ लैप्स यानी राज्य विलय या हड़प नीति को समाप्त कर दिया। कैनिंग ने सार्वजनिक सुधारों के अंतर्गत भारत में रेलवे लाइनों, सड़कों तथा नहरों का निर्माण करवाया। इंग्लैंड का महान अर्थशास्त्री जॉन विल्सन इसी के समय में अठारह ईस्वी में भारत आया था। लॉर्ड कैनिंग ने ब्रिटिश अर्थशास्त्री जॉन विल्सन के परामर्श पर 500 रुपए से अधिक आय पर आयकर लगा दिया और आयात पर 10 प्रतिशत तथा निर्यात पर 4 प्रतिशत कर, यानी कि टैक्स, निश्चित कर दिया। इसी के शासनकाल में 1861 ईस्वी में पारित भारतीय परिषद अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल के काउंसिल की संख्या चार से बढ़ाकर पाँच तथा लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्यों की संख्या चार से बढ़ाकर बारह कर दी गई। लॉर्ड एल्गिन अठारह से अठारह ईस्वी। इसकी महत्वपूर्ण सफलता थी वहाबी आंदोलन का दमन। अठारह ईस्वी में धर्मशाला, हिमाचल प्रदेश में इसकी मृत्यु हो गई। सर जॉन लॉरेंस अठारह से अठारह ईस्वी। इसके समय में 1865 ईस्वी में भूटान के ब्रिटिश साम्राज्य पर धावा बोल दिया था। आंग्ल भूटानी युद्ध का अंत इस समझौते के साथ हुआ कि अंग्रेज़ भूटानियों को पाँच हज़ार रुपए वार्षिक सहायता देंगे। बदले में भूटानियों ने अंग्रेज़ों को 18 पहाड़ी दर्रों पर अधिकार सौंप दिया। अफ़गानिस्तान के प्रति उसने शानदार निष्क्रियता दिखाते हुए अहस्तक्षेप की नीति अपनाई और अफ़गानिस्तान के शासक शेर अली से मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखा। इसके शासनकाल में उड़ीसा में अठारह ईस्वी और बुंदेलखंड तथा राजपूताना में अठारह सौ अड़सठ से अठारह ईस्वी में भयंकर अकाल पड़ा।
इन भयंकर अकालों को देख सर लॉरेंस ने हेनरी कैंपबेल के नेतृत्व में एक अकाल आयोग का गठन किया। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में सर लॉरेंस ने भारत एवं यूरोप के बीच प्रथम समुद्री टेलीग्राफ सेवा की शुरुआत की। लॉर्ड मेयो अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर ईस्वी। इसने भी अफ़गानिस्तान में अहस्तक्षेप की नीति का पालन जारी रखा। इसने अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना की। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में ही इसने एक कृषि विभाग की भी स्थापना की। मेयो ने रेलवे विभाग का सरकारीकरण किया था। भारत में प्रथम बार जनगणना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में अंग्रेज़ों द्वारा लॉर्ड मेयो के काल में ही शुरू की गई, जो रिपन के काल में अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में नियमित रूप से शुरू हुई। पृष्ठ चौरानवे। इसने भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति की शुरुआत की। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में एक अफगान ने चाकू मारकर अंडमान में इसकी हत्या कर दी। मेयो प्रथम गवर्नर जनरल था, जिसकी हत्या उसके दफ्तर में ही कर दी गई थी। लॉर्ड नॉर्थब्रुक अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी। नॉर्थब्रुक के शासनकाल में बंगाल में भयानक अकाल पड़ा था। इसी के समय में पंजाब का प्रसिद्ध कूका आंदोलन हुआ था। व्यापार हेतु स्वेज नहर इसी के समय में खुला। इससे भारत एवं ब्रिटेन के मध्य व्यापार में तेज़ी आई। अठारह ईस्वी में लॉर्ड नॉर्थब्रुक ने ये घोषणा की थी कि मेरा उद्देश्य है करों को हटाना तथा अनावश्यक वैधानिक कार्रवाइयों को बंद करना। उसने बड़ौदा के मल्हार राव गायकवाड़ को भ्रष्टाचार के आरोप में उसके पद से हटा दिया था और उसे मद्रास भेज दिया था। इसी के समय में प्रिंस ऑफ़ वेल्स कोष्ठक में किंग एडवर्ड सप्तम भारत आए थे। लॉर्ड लिटन 1876 से 1880 ईस्वी। साहित्य क्षेत्र में ओवन मेरेडिथ नाम से प्रसिद्ध लॉर्ड लिटन एक प्रसिद्ध उपन्यासकार, निबंध लेखक और साहित्यकार थे। इसने अलीगढ़ में एक मुस्लिम एंग्लो प्राच्य महाविद्यालय की स्थापना की थी। इसके समय 1876 से 1878 ईस्वी में मध्य भारत, पंजाब, हैदराबाद, बंबई, मद्रास आदि क्षेत्रों में भयानक अकाल पड़ा। लगभग 50 लाख लोग भूख से मर गए थे। रिचर्ड स्टेची की अध्यक्षता में लिटन ने एक अकाल आयोग की स्थापना की थी। इसके शासनकाल में 1 जनवरी 1877 ईस्वी को ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को केसरे हिंद की उपाधि से सम्मानित करने के लिए दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था। लिटन ने सिविल सेवा परीक्षाओं में प्रवेश की अधिकतम आयु सीमा 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी थी। मार्च 1878 ईस्वी में लिटन ने वर्नैक्युलर प्रेस एक्ट, भारतीय समाचार पत्र अधिनियम पारित किया, जिसके तहत भारतीय समाचार पत्रों पर कठोर प्रतिबंध लगा दिए गए। नोट। राष्ट्रवादी समाचार पत्र सोम प्रकाश इस प्रतिबंध से विशेषकर प्रभावित हुआ, जबकि पायनियर अखबार ने इस एक्ट का स्वागत समर्थन किया। 1878 ईस्वी में ही लिटन ने इंडियन आर्म्स एक्ट, भारतीय शस्त्र अधिनियम पारित किया। इस एक्ट के तहत अब न तो कोई व्यक्ति बिना लाइसेंस के शस्त्र रख सकता था, न शस्त्रों का व्यापार कर सकता था। लॉर्ड रिपन 1880 से अठारह ईस्वी। अठारह ईस्वी में लॉर्ड रिपन ने भारतीय प्रेस पर से लगे सभी प्रतिबंधों को हटाने के उद्देश्य से वर्नैकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया। इस प्रकार से लॉर्ड रिपन ने साबित कर दिया कि वो भारत आए अन्य सभी वायसरायों में सर्वाधिक उदार था। भारत में लॉर्ड रिपन ने सर्वप्रथम स्थानीय स्वशासन की शुरुआत करवाई। ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय बोर्ड, तहसील बोर्ड आदि तथा शहरी क्षेत्रों में नगर पालिका का गठन हुआ। रिपन ने सिविल सेवा में प्रवेश आयु को 19 वर्ष से बढ़ाकर पुनः 21 वर्ष करते हुए लॉर्ड लिटन के आदेश को उलट दिया। इसी ने सन अठारह ईस्वी में सर्वप्रथम नियमित जनगणना करवाई। तब से लेकर अब तक प्रत्येक 10 वर्ष के अंतराल पर हमारे देश में जनगणना करवाई जाती है। नोट, भारत में प्रथम बार जनगणना अठारह ईस्वी में हुई थी। अठारह ईस्वी में उसने प्रथम फैक्ट्री एक्ट, प्रथम कारखाना अधिनियम पारित कर लागू किया। शैक्षिक सुधारों के तहत रिपन ने विलियम हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया, जिसकी रिपोर्ट अठारह में आई और सरकार ने उसे क्रियान्वित करने का पूरा प्रयत्न किया। रिपन ने भारत में महत्वपूर्ण सामाजिक न्यायिक सुधारवादी कदम उठाए। इसी की अगली कड़ी थी इल्बर्ट विधेयक। इस अधिनियम के तहत भारतीय न्यायाधीश भी अब यूरोपीय व्यक्तियों के विरुद्ध मुकदमे की सुनवाई कर सकते थे। यूरोप वासियों ने रिपन के इल्बर्ट विधेयक का प्रबलतम विरोध किया, जिसके कारण इल्बर्ट विधेयक को वापस लेना पड़ा। अंग्रेज़ों द्वारा इल्बर्ट विधेयक के विरोध में किए गए प्रबल विरोध को श्वेत विद्रोह के नाम से जाना जाता है। अठारह ईस्वी में लॉर्ड रिपन ने मैसूर राज्य को उसके शासक को वापस सौंप दिया था। अठारह ईस्वी में लॉर्ड रिपन के समय में अकाल संहिता अस्तित्व में आई थी। भारतीयों में रिपन को सज्जन रिपन कहा जाता था। रिपन के शासनकाल को स्वर्ण युग का आरंभ कहा गया। फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने रिपन को भारत का उद्धारक कहा था। लॉर्ड रिपन ने अपने विषय में कहा था, मेरा मूल्यांकन मेरे कार्यों से करना, मेरे शब्दों से नहीं। लॉर्ड।